गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज बात करेंगे एक स्टूडेंट्स की क्या कुछ attitude रहना चाहिए जिसको वो फॉलो करके सफल हो सकता है। एज ए टीचर हमने बहुत सारे स्टूडेंट देखे जो मुझे क्लास फाइव से देख रहे हो या अभी कॉलेज यूनिवर्सिटी में भी चले गए हो किसी किसी को तो नौकरी भी मिल चुका है। तो आ, हमने ये देखा है बहुत सारे स्टूडेंट्स में अलग अलग तरह का एटीट्यूड्स रहते हैं। तो एक attitude मुझे जो आ, समझ में आता है कि रहना नहीं चाहिए तुम लोगों के अंदर वो है सब चीज़ों में अपना ध्यान रखना। ये नहीं होना चाहिए सब चीज़ों में क्यों ध्यान रख रहे हो? तुम तुम्हारा दिमाग को जितना हल्का रखोगे उतना ही तुम सफल ज़्यादा होगे। ये याद रखना है जितना अपना ब्रेन को हल्का रखोगे उतना सफल ज़्यादा होगे। कैसे? आप मान लो एक क्लास में 40-50 स्टूडेंट्स 40 लोग अगर रहते हैं तो कोई कोई स्टूडेंट्स ऐसे रहते हैं जो सब की खबर रखता है और बहुत सारे लोगों का नंबर उनके पास है और मुंह से बता देते हैं वो लोग नंबर, आ, इसका नंबर पता है, बता देते हैं। ऐसा नहीं करना है। अरे मोबाइल स्टोर में वो नंबर वो स्टोर हो जाता है, कैसे रख रहे हो? वो डायरी में लिख लो ना, क्या कर रहे हो, दिमाग में इतना प्रेशर मत डालो। जैसे और एक तरह के स्टूडेंट्स हम लोग देखते हैं कि किसी के बारे में खबर रखता है, सर वो उधर घूम रहा था, सर उसका इसके साथ संबंध है, या इसका ये कर रहा है वो कर रहा है, ये ऐसा नहीं करना है। तुम अपने बारे में सोचो, दिमाग के ऊपर इतना प्रेशर मत डालो। तुमको पापा मम्मी ने इतना सारे पैसा खर्च करके तुमको पढ़ा रहे हैं, तो तुमको जो काम करना है वो पढ़ाई करना, और जो जो लोग बोल रहे हैं नौकरी के लिए या बिजनेस के लिए जो भी तुम्हारे सामने लक्ष्य है उसके बारे में सोचो। तो अभी स्टूडेंट्स हो तो स्टूडेंट्स लाइफ के बारे में सोचो, कैसे पढ़ाई करना है, कैसे सीखना है। मार्क्स से सबसे ज़्यादा बात होता है कैसे चीज़ों को सीखना, क्योंकि जो सिलेबस दिया जाता है उसमें बहुत सारे चीज़ ऐसे होते हैं जो जीवन के बहुत काम आते हैं। तो ये टीचर्स लोगों की बातें सुनना या बहुत अच्छे दोस्त के साथ रहना, बहुत सारे चीज़ें, तो इनमें से सब सब चीज़ों को याद मत रखो कि सबके बारे में न्यूज़ रखना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का एक गलत attitude है, तो मैं मना करूंगा कि तुम लोग सबके बारे में खबर मत रखो, सब टीचर के बारे में खबर मत रखो। बहुत सारे पूरा स्टाफ रूम के टीचर के बारे में उसके पास न्यूज़ है, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो तुम तुम अपना दिमाग के ऊपर प्रेशर डाल रहे हो। और दूसरी बात यह है, ऐसा गुण भी होना चाहिए जैसे हम लोग बाहर से बोलेंगे कि ये खराब खराब है, जैसे मान लो कि सबके साथ बात ना करना।
अब सबके साथ बात ना करना, मैं तो समझता हूँ ये ये भी एक अच्छा गुण है। क्यों? क्योंकि अब मान लो अगर हम सबके साथ बात करेंगे तो सब सबका चीज़ हमारे दिमाग में आएँगे, हमको नहीं चाहिए बात बा, हमको हमको जो चीज़ चाहिए उसी से बात कर लेते हैं। हाँ, स्टूडेंट लाइफ में ये बहुत ज़रूरी है सफल होने के लिए। हमको सबके साथ बात क्यों करना है, सबकी चीज़ों में क्यों इन्वॉल्व होना है? ऐसा नहीं है ब्रेन के ऊपर प्रेशर पड़ता है। अरे वो पढ़ाई में काम लगाओ, उस उस वो वाली जो बात है ना, सब चीज़ों में अपना अपना पेपर के बारे में खबर रखो, तो वो जो सीख रहे हो उसको प्रैक्टिस ठीक ठाक तरीके से करो, किसी भी फील्ड से हो वो करना है। और एक एक बात ख्याल रखना है, रस जैसे तुम लोग रास्ते में जा रहे हो, किसी को कुछ इंटरेस्ट रहता है, जैसे मान लो कोई आ, पानी का नल खुला हुआ है जैसे ट्यूबवेल का, तो उसको बंद करना है, उसको सिर्फ ध्यान उसी की तरफ जाता है, बाकी बाकी किसी तरफ का ध्यान नहीं जाता है। तो इस तरीके का attitude रखना है। अब क्योंकि रास्ते के चलते, रास्ते में चलते चलते अगर हर चीज़ के बारे में खबर तुम रखोगे ना तो हो गया तुम्हारा काम तमाम, दिमाग भर जाएगा। दिमाग को इतना प्रेशर में क्यों डालना है, नहीं डालना है। और जैसे तुम लोग देखोगे, मेरा एग्जाम्पल अगर लोगे तो मैं तुम लोग क्लास में ज़रूर देखोगे कि जब हम पढ़ाते हैं तो सबके सबके मुंह की तरफ देखते हैं, तो तुम लोग सोचते हो कि मेरी तरफ देख के पढ़ा रहे हैं। अगर वास्तव में पूछोगे कि सर सर आज का टॉपिक मैं समझ नहीं पाया, तो मैं मैं शायद कभी कभी बोल भी देता हूँ, आज तुम क्लास में थे क्या? बोला सर हम आपने तो मेरी तरफ देखा था, मैंने मैंने नहीं देखा था। तो क्योंकि ये attitude मैंने अपने अंदर लाए हैं, सबकी तरफ अगर ध्यान देंगे ना तो तब तब तो ना मेरा जो अप, अपना जो लक्ष्य है तुम लोगों को समझाना, या ऐसे तो हम क्लास में करते क्या है, पढ़ाते पढ़ाते बहुत सारी चीज़ों को तुम लोगों को बताते हैं कि तुम लोगों को जीवन में काम आए। तो एज ए टीचर वो हमको भूमिका पालन करना है, वो हम करते रहते हैं। तो ये बातें जो है ना, मुझे सब चीज़ों में क्या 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 इंटरेस्ट लेना है, कौन आया है कौन नहीं आया है, ये क्या ड्रेस पहन के आए हैं, क्या है नहीं है, वो सब मुझे समझ में नहीं आता। और कभी कभी तुम लोग फ़ोन भी करोगे ना तो मुझे समझ में नहीं, नहीं आएगा कौन फ़ोन कर रहा है कि नहीं कर रहा है, और मैं मैं पूछ भी लेता हूँ कि कौन बोल रहे हो। तो ऐसा मैं मैं ख्याल नहीं रखता हूँ। तो ये attitude रखना है, इसीलिए मैं बहुत सफल हूँ। बहुत सारे नौकरी वाले एग्जाम में मैंने क्वालिफाई किए हैं। जो इस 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 टाइम मेरे दोस्त लोग हमको बोलते कि इतने सारे एग्जाम में कैसे क्वालिफाई कर लिए, तो मेरा ये attitude रहा है कि मैं सब चीज़ों में इंटरेस्ट नहीं रखता हूँ, इसलिए सब बहुत सारे दोस्त भी नहीं है मेरा, बहुत सारे रिश्तेदार के साथ मेरा रिलेशनशिप भी उस लेवल में नहीं है, क्योंकि मुझे सफल होना था। तो अब एक एक स्तर के ऊपर क्या होता है, वो फिर से वो जुड़ जाएगा, कोई बात नहीं। जब तुम सफल हो जाओगे ना तो तुम्हारे साथ बहुत सारे लोग भी आ जाएंगे। तो स्टूडेंट लाइफ में ये रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना है। और हम और एक लास्ट बताएंगे जो कभी कभी ना भोले जैसा सूरत, भोले जैसा attitude बना के रखना चाहिए। आ, क्योंकि जैसे मान लो कि मुझे पानी में आ, डर लगता है, तो हालांकि पानी में कुछ नहीं होगा लेकिन मुझे डर लगता है, बस मैं मैं शांत रहता हूँ, मुझे नहीं जाना है, बस ये इस तरीके का attitude. जैसे मान लो कि ऐसा ऐसा कभी कभी तुम लोग देखे होंगे कि मुझे ये पसंद नहीं है, मुझे ये पसंद नहीं है, तो इससे बात नहीं करना है। तो आप लोग सोचेंगे कि इससे बात क्यों नहीं करता, या ये दोनों दोनों फ्रेंड से ये बात नहीं करता, अब बा या दस फ्रेंड से बात नहीं करता। अरे ठीक है, वो उनका उनको उनको शांति से रहने दो ना, क्योंकि वो हर चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं रहना चाहता, वो अपने आप को शांत रखना चाहता है, क्योंकि उनका जो लक्ष्य है उसके ऊपर ध्यान दे रहा है। ये याद रखना है। इसका मतलब ये नहीं है कि बहुत उनके attitude है, लेकिन ये है कि वो जो चीज़ सीखने आए हैं, वो जो क्लास में पढ़ने आए हैं, वो मेंटेन कर रहा है। तो ये attitude भी तुम लोगों को काम में आएगा। कभी कभी नहीं, जीवन में ये सीखो, सब चीज़ों में इन्वॉल्व मत रहो। स्टूडेंट लाइफ में सब चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं रहना है, किसी भी लाइफ में नहीं रहना है। अपने आप को तो हल्का रखना है ना, जितना हल्का रखोगे उतना तुम सफल होंगे, ये याद रखना है। जो चीज़ हल्का होता है वो आगे निकल जाता है। अगर तुम सब चीज़ों के साथ लपेट जाओगे तो आगे नहीं बढ़ पाओगे, ये याद रखना है। ओके, तो आशा करते हैं मेरी बात तुम लोगों को याद रहेगा। आ, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक सबको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.